शामली में एक पटाखा फैक्ट्री में जोरदार विस्फोट हो गया, जिसमें एक महिला की मौत हो गई। विस्फोट इतना जोरदार का था कि महिला का शव पास में ही एक खेत में पड़ा हुआ मिला। मामला बाबरी थाना क्षेत्र के गांव पुट राड़ा का है। यहां जंगलों में अचानक भीषण विस्फोट हो गया। विस्फोट जहां पर हुआ वहां पर बुट राड़ा गांव में ही रिजवान द्वारा लाइसेंस पर पटाखा फैक्ट्री चलाई जा रही थी। धमाके की आवाज सुनकर ग्रामीण मौके की ओर दौड़े और Police को पूरे मामले की जानकारी दी। सूचना पर Police और प्रशासनिक अमले समेत दमकल विभाग की टीमों ने मौके पर पहुंचकर राहत बचाव कार्य शुरू कर दिया। राहत बचाव कार्य में जुटी Police की टीमों ने मौके पर जांच पड़ताल शुरू किया तो पटाखा फैक्ट्री में मलबे के अंदर कोई शव बरामद नहीं हुआ, लेकिन पास ही में एक गन्ने के खेत में Police को एक महिला का शव बरामद हुआ। Police के मुताबिक महिला की मौत पटाखा फैक्ट्री में हुए विस्फोट से ही हुई है।
बाबरी क्षेत्र में एक पटाखा फैक्ट्री में विस्फोट होने और आग लगने की सूचना लगभग 1 बजे थाना बाबरी को प्राप्त हुई थी। सूचना प्राप्त होने पर तमाम जो थाना Police, वरिष्ठ अधिकारीगण और फायर ब्रिगेड की टीम वहां मौके पर पहुंची और वहां पर मौके का जायज़ा लिया गया। इस घटना में एक महिला जो है 40 वर्ष जिनकी उम्र है, उनकी मृत्यु हुई है और इसके अलावा अभी तक और कोई जनहानि की सूचना नहीं है। मौके पर टीमें हैं, फायर ब्रिगेड की टीमें हैं और जो आवश्यक कानूनी कार्रवाई है वो Police द्वारा की जा रही है।
फिलहाल विस्फोट के मामले में Police टीमों को जांच पड़ताल में लगाया गया है और महिला के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया है। Punjab Kesari टीवी के लिए शामली से सचिन शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।